आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। संत परंपरा बड़ी प्राचीन, अद्भुत, विलक्षण रही है। संत का अर्थ ही होता है सम्यक तनोति संतः, जो अच्छी प्रकार से समाज को, परिवार को, संसार को मार्गदर्शन दे, उसी का नाम संत है। कैसे परिवार में रहना चाहिए, परस्पर सौहार्द, प्रेम, स्नेह है, आपस में भाईचारा से रहना चाहिए, इसका संदेश भी संतजन ही देते हैं। समाज को व्यवस्थित, सुगठित कैसे रहना चाहिए, ये मार्गदर्शन भी संतों से ही मिलता है। और केवल लोक में ही नहीं, परलोक में, यानी आत्म तत्व का विकास होते हुए, आत्मस्वरूप का बोध कराते हुए परमात्मा तक पहुंचने का मार्ग भी संतजन ही प्रशस्त करते हैं, मार्गदर्शन करते हैं। संतन के संग में अल्प जीव भी भगवान की प्राप्ति कर लेता है। इसलिए नवधा भक्ति में, रामायण में प्रभु राम जब सबरी को भक्ति का मार्ग बताते हैं, नवधा भक्ति बताते हैं, तो नवधा भक्ति के निरूपण में पहली भक्ति प्रथम भगति संतन कर संगा। पहली भक्ति संतों का संग ही प्रभु राम ने बताया है। नवधा भक्ति में संतों का संग ही मूल है, आधार है। और संत किसे कहते हैं? जो तितिक्षु हो, करुणा से युक्त हो, दया की भावना हो, सभी प्राणियों को यानी स्थावर जंगम पशु पक्षी मनुष्य सब में संभाव रखता हो, वही उच्च कोटि का संत है। संतश्चारित्र भूषणाः, जो अपने व्यवहार से, अपने चरित्र से, अपने उपदेश से सारी दुनिया को मार्गदर्शन करे, वही संत है। इसलिए श्रीमद् भागवत में कहा कि स्वांतस्थेन गदाभृता तीर्थी कुर्वन्ति तीर्थानि। तीर्थ किसे कहते हैं? बोले भगवत चिंतन करने वाले संत जन जहाँ निवास करते हैं वो स्थान ही तीर्थ बन जाता है।
आप हमारे santvani channel को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले।